नमस्कार मैं रितेश आपका स्वागत करता हूँ दोस्तों आज मैं किसी एप या वेव सेरीज के बारे में बात नहीं करूँगा आज मैं बात करूँगा एक शॉर्ट फिल्म के बारे में शॉर्ट मुवी देखना हमारे लिए तो बहुत आसान है 20-25 मिनट में आदे गंटे में हमने एक मुवी देख ली लेकिन इसे बनाना बहुत ही मुश्किल काम है कम समय में एक अच्छी कहानी कहना और ऐसी कहानी कहना जिसका कोई असर है वो यह बहुत ही मुश्किल काम है लेक यहां कहानी है एक परिवार की जो की बिखरा हुआ परिवार है पत्नी बहुत ज्यादा बीमार है और जो बच्चे हैं वह बाहर रहते हैं कभी अपने बाबाब से मिलने के लिए पिर होता है यह है कि वह ब्यक्ती है यानी पति है यानी संजय मिष्रा वह किसी बहाने से बच्चे को बुलाते हैं बच्चे को बैढी वह जो बहुत बेसे हमद ंक करे हैं या बाप बेटे का relation है बहुत ही कम dialogues में सामने आ जाता है इसके अलावा हर character बहुत अच्छे तरह से build किया गया है आप देखिए कि उनके background के बारे में भी थोड़ी चर्चा हो जाती है और उनके present पे यहां बात हो ही रही है इसके अलावा आप देखते हैं कि कुछ ऐसे issues को भी यहां touch किया गया है जो कि important issues है जैसे कि यहां homosexuality की बात होती है यह यह भी बात होती है कि यदि माता पिता कभी थोड़ा सा ध्यान न दें तो बच्चे पर क्या असर होता है या फिर कि बुढ़ापे में जो अकेला पन है व उठाने पड़े तो उनके लिए कितना मुश्किल होता है उनकी अपनी frustrations क्या होती है यह सारी चीजें आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ में आती है और जब यह movie खत्म होती है तो एक सवाल लेती है हलांकि यह सवाल वह भाई-भेन से पूछा जाता है इस movie में लेकिन यह सवाल हर आदमी के लिए है कि यह आप अपनी जिन्दकी की मसरूफियत में हैं आप अपने सपनों को पीछे दौड लगा रहे हैं लेकिन क्या आप एक बड़ी जिम्मेदारी लेने के लिए भी तयार है बहुत अच्छी यह movie बनी हुई है मेरी राय है कि आपको समय निक काला कोई मुश्किल काम नहीं है धूंडने में यदि आपको दिक्कत हो तो इसका लिंक में डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है वहां से भी इसे देख सकते हैं यह movie देख करके अगर आपके मन में कोई विचार आता है या किसी तरह से कोई आप अपनी राय रखना चाहते है तो कमेंट भी करिएगा तो दोस्तों अधीन के बारे में आज इतनी ही चर्चा आगे किसी और एप किसी और हाट टापिक किसी और वेब सिरीज के बारे में मैं आप से बात करूंगा तब तक आप मेरे वीडियो को देखिए मेरे चैनल को पसंद करिए और यदि किया है तो बेल आकान जरू प्रेस करिएगा ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन्स आपको मिलती रहे धन्यवाद